मुवी के स्टार्टिंग में हम एक वीच को देखते हैं काफी ब्यूटिफल और यंग होती है और वे अपने क्रो एपिकस के साथ जंगल में अकेले रहती है वे अपनी हट के बाहर बेटी मेजिकल स्पेल बुक से पढ़कर कुछ स्पेल कर रही होती है वे मेजिक करना तो जानती है लेकिन वे हमेशा उल्टा ही हो जाता है वे अपने मेजिक से बारिश करना चाहती है लेकि उसके स्पेल से स्पून की बारिश होने लगती है तब अपनी हट से अंदर चली जाती है अफे थोड़ा सेड होती है क्योंकि उसे दूसरी पीचिज ने annual festival में नहीं मुलाया था क्योंकि उनकी तरह और अगली नहीं की वे only 127 years की होती है तब हम नेक सीन में देखते हैं की वे रात में एप टिकसको सोता हुआ छोड़कर चुपके से अपने बुरूम पर बैठकर उस mountain पर जाती है जहां दूसरी वीचिज पार्टी कर रही होती है तर वे सोचती है की कोई उसे पहचाने का नहीं लेकिन ऐसा नहीं होता और वे पकड़ ली जाती है सब वीचिज उससे नाराज होती है की वे बिना invitation के यहां क्यों आई है और वे उसे punish देती है और उसके साथ ही उसे बड़ी spell book देती है और उससे कहती है की वे इस book को एक साल के अंदर learn करे उसके बाद वे इस festival में आ सकती है साथ में वे उसे punish करती है की वे पैदाली इस book को लेकर घर तक जाए और वे उसकी बुरूम को चीन कर आग में डाल देती है आवे बड़ी मुश्किल से उस वे इस book को लेकर घर तक आती है दूसरे सीन में लिटल विच खाने की टेबल बर बेटे हुई थी और वे एप्रिकर्स को उन ओल विचिस के बारे में बताती है जो पागलों की तरह डास कर रही थी साथ में वे उसको स्पेल बुक के बारे में भी बताती है तब एप्रिकर्स उसे इर्वाइस करता है कि वे इस book को अच्छे से लर्ण करे ताकि वे एक अच्छी विचिस बन सके उसके बाद वे एक स्केज बनाती है और कहती है कि वे एक दिन जरूर उस अगली रुमपल बेल को ऐसा बना देगी जरसल भी उससे नाराज होती है क्योंकि उसने उसे पार्टी से निकाल दिया था वे इस हुयोज बुक को खोलती है और इस पेल लेंड करने लगती है लेकिन फिर भी वे कुछ न कुछ गड़बर करती रहती है दूसरे सीन में हम लिटल विच को हट से बाहर आते हुए देखते हैं जो कुछ मुमेन को देखती है जो लकडिया इखटी कर रही थी लेकिन हमाना चलने की वज़ा से लकडिया कम थी जिससे परशान हो रही थी तब वे अपने मेजिक से तेज हमा चलने का स्पेल करती है लेकिन हमा बहुत जादा तेज चलने लगती है और वहाँ पर काफी लकडिया इखटा हो जाती है तब ही वहाँ पर जंदल आ जाता है और उन मुमेन को घर जाने के ये बोलता है वे उनसे सारी लकड़े छील लेता है तब लिटिल वीच उसे समझानी के कोशिश करती है अब नहीं मानता तो वे सारी लकड़िया मेजिक से उसके शॉल्डर पर रख देती है और खुद भी उन लोगों की हेल्प करना तो अच्छा है लेकिन उसे उस आदमी के साथ ऐसा भी एव नहीं करना चाहिए था अब लिटिल वीच के पास अपना ब्रूम तो होता नहीं और उसे खरीदने के लिए विलेज के मार्किट में जाती है जावे एक शॉप से ब्रूम खरीदती है अब वीच आगे बढ़ती है तो देखती है कि एक लड़की पेपर से बने फ्लावर सेल करना चाहती थी लेकिन उन्हें कोई नहीं खरीदता तब वेवने मेजिक से उन फ्लावर्स को रियल फ्लावर में बदल देती है जिनकी शानदाई स्मेल को सूंकर सब फ्लावर्स खरीद लेते हैं अब रोनी और उसके भाई को वीच पर शक होता है और वे उसका पीछा करते हैं जा वे उससे ब्रूम पर उड़ते हुए देखते हैं एक दिन रोनी और थोमस जंगल में जाते हुए रास्ता बढ़क जाते हैं और वे उस वीच की एट में पहुँच जाते हैं जा थोमस की चेयर को उपर उड़ा देती है, साथ ही वे टेबल को उल्टा कर देती है, तब रोनी उससे बात तब में दूर और शेर मिलाने के लिए बोलती है, तो वे ऐसा ही करती है, और वे अपने गर की हर चीज के म्यूजिज भी बजवाती है, तब यूज बहुत की बाहर कुछती है, क्या तुमारे गर के अंदर कोई हुमेन है, कभी तोमस को चीख आने लगती है, जिससे लिटिल वेज को भी चीखना पड़ता है, अब रुमपल बेल को उन पर शेक होने लगता है, और वे सारी बाते अपनी डाइडी में नोट करती है, उसके चाने के बाद लि मेजिक जुथा नहीं करना चाहिए था, क्योंकि बुख में उस्फे मना किया गया है, इसी तरह टाइम गुजरता चला जाता है, और वे बुक से सारे मेजिक सीख लेती है, और अच्छे से स्पेल मिलेर्ण कर लेती है, और इसी तरह winter आ जाता है, और winter आने पर little witch सिसने पॉ पोटी बक्ते है और उन्हें परुशान करने लगते हैं तब मे criterion करती है और उन्हें बरफ से ढखेती है और तभी एक लड़का उन मेंसे ुदास ऑखर जाने लगता है तो लिडेल उसका पीछा करती है उसके पीछे गुंपल वहती है और डाइरी पेसे इसी में बर्बाद कर देते हैं अब निटिलविच उसकी एल्प करना चाहती है और जब उसके पापा जुआ खेनने के लिए बार में जाते हैं तो वे उसे उड़न बॉल से सारी चीजे तुरवा देती है जिस्ते उसके पापा को धक्के देकर बार निकाल दिया जाता ह उन्हें अपनी गलती का दिलाइज होने लगता है और वे अपने बेटे से माफी मांगते हैं रुमबल बेल भी वहां आ जाती है और देखती है कि किस तरह एक विच अच्छी विच बनती जा रही है अब लिटिल विच जब गर आती है तो देखती है सारा गड़ केंडल से मगा रहा था वहां पर केक भी होता है यह सब डेकोरेशन एफ़ी कस ने की थी क्योंकि आज उसका 128 बर देथा नेट सीन में देखते हैं कि रुमबल बेल उसे इंडिमिडेशन देती है कि वे वाल बुर्गिस प्रोग्राम में आ सकती है लेकिन वे उसे बहुन करती है कि वे टेस्ट लेती है जैसे तूफान लाना विड्ली कड़कडाना और यह समय में सकसेस हो जाती है और वे सब उसे डांस प्रोग्राम का इससर बनाने के लिए त्यार हो जाती है अभी अचानक वहां पर रुमबल बेल भी आ जाती है और वे उन्हें बताती है कि मैंने साल बार इस लड़की की निगरानी की है और यह एक अच्छी विच है और लोगों की हेल्प करती है और इसकी एज़ भी अभी तक नहीं बढ़ी और वां की छी विच उससे कहती है कि तुम अच्छी विच नहीं हो क्योंकि तुमने लोगों की हेल्प की है और यह एक बुरी विच की निशानी है और वे सब उसका मजाग उड़ाने लगती है जिससे लिटल विच एमोशनल हो जाती है और उससे कहती है कि उसे नहीं पता था कि लोगों की हेल्प करने से में बुरी विच बन जाएगी अगर उनकी नजरों में उसे अच्छा बनना है तो वे रोनी और थोमस को पत्थर का बना दे लिटल विच गुसा होकर वापस घर आ जाती है और अपना सारा गुसा एप्रिकर्स पर निकालती है और उससे कहती है कि उसने उसे अच्छा होना सिखाया और वे उसे घर से बाहर जाने के लिए बोलती है अब नेक सीन में लिडल विच उन बच्छों के घर जाती है ताकि उन्हें पत्थर का बना दे लेकिन वे ऐसा नहीं कर पाती है और वे उन बच्छों को बताती है कि उसे बड़े विचिज ने बुरा काम करने के लिए कहा है और अगर वे ऐसा नहीं करती तो वो उसके सारी प्रावर्स छील ली जाएगी उसके बाद उनके चार ओर एक सर्कल बना देती है ताकि कोई वीच उन्हें नुकसान ना पहुचा सके और जब वे घर से बाहर आती है तो रुमपलवेल उसे चिड़ाने लगती है कि वे ज़्यादा देर तक अब चुड सकती और वे सारे स्पैल रहें एक सीजाएं लेकिन वे जाने की ज़्यादी में मेच जिल्दी में छोड़ती कि उसेано कर देने के लिए रवाहन हो जाता है अब वही रात होती है जब सारिज़ डास कर रही होती है और लीडिल विच वहाँ कब से वर में जलने लगती है वह स सब्सक्राइब. सब्सक्राइब. लेकिन उसे एक spell तभी याद आ जाता है जिससे वे सारे विचिस को मेंड़क में बदल देती है सिवाए रुमपल बेल के जी एक चटान के पीछे चिफी हुई थी तभी वहाँ पर एक रिकस मेंट बोक्स लेकर आ जाता है और उसके बाद हम रुमपल बेल को एक मेज़े बुक्स चुपके से उठाते हुए देखते हैं जो लिटिल विच के देखने पर नीजे फैक देती है वे उससे दोस्ती करने के लिए कहती है लेकिन लिटिल विच उससे पहले सही नाराज होती है और वे उसे पिकी शकल में बदल देती है उसे सीन में रोली और तोमस के रुम का सरकल भी फुदबापुद मिट जाता है मुवी के लास्ट में वे अप्रिकस के साथ डास करती हो दिकाई देती है और उसे भी मेजिक करना सिकाती है इसी तरह movie का end हो जाता है आपको मेरी explanation कैसी लगी प्लीज मुझे comment करके जरूर बताए और मेरे channel को subscribe जरूर करें